परिचय। क्या कोई मुझे बता सकता है कि सीमाएं क्या होती हैं? सीमाओं का अर्थ है किसी मान की ओर अग्रसर होना। बहुत अच्छे। और सीमाओं से हम कौन सी अवधारणा की उपयुक्ति कर सकते हैं? परिवर्तन की दर। बिल्कुल सही। क्या आपको पता है कि अवकलज एक ऐसा शब्द है जिसका प्रयोग हम परिवर्तन की दर के लिए करते हैं? आज हम सीमाओं और अवकलजों के बारे में जानेंगे। आइए इसे समझें। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। विविध फलनों की सीमाएं ज्ञात करना, विभिन्न फलनों के बाएं पक्ष की सीमा और दाएं पक्ष की सीमा ज्ञात करना, एक फलन का अवकलज ज्ञात करना, विश्लेषण करना कि एक फलन कितनी तेजी से बदल रहा है। अवकलजों का सहजानुभूत बोध। मान लें कि एक कण एक सरल रेखा की अनुदिश गति कर रहा है और फलन s बराबर f of t समय t पर गतिमान कण की स्थिति का वर्णन करता है। भौतिकी में इस तरह का फलन s बराबर f of t गति कहलाता है। मान लें कि कण समय t और t प्लस डेल्टा t में क्रमशः बिंदुओं P और Q से गुजरता है। यदि s प्लस डेल्टा s एक निश्चित बिंदु O से संबद्ध दूरियां हों, तो समय अंतराल डेल्टा t के दौरान कण का औसत वेग है डेल्टा s बटे डेल्टा t बराबर है f of t plus delta t minus f of t पूरे का बटे डेल्टा t। तय की गई दूरी लगा समय। नीचे दूरी बनाम समय का ग्राफ दिया है। सीमाएं। सीमा का अर्थ होता है अग्रसर होना। आइए इस फलन को एक उदाहरण के रूप में देखें। X स्क्वायर माइनस एक बटे x माइनस एक और आइए इसे x बराबर एक के लिए हल करें। एक स्क्वायर माइनस एक बटे एक माइनस एक बराबर एक माइनस एक बटे एक माइनस एक बराबर शून्य बटे शून्य। अब शून्य बटे शून्य एक मुश्किल है, हमें शून्य बटे शून्य का मान नहीं पता है, इसलिए हमें इसका उत्तर ज्ञात करने के लिए एक दूसरे तरीके की जरूरत है। अतः x बराबर एक के लिए हल करने का प्रयास करने की बजाय आइए इसके और निकट पहुंचने का प्रयास करें। X बराबर शून्य दशमलव पाँच के लिए फलन का मान एक दशमलव पाँच शून्य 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 है।
X बराबर शून्य दशमलव नौ के लिए फलन का मान एक दशमलव नौ शून्य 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 है। X बराबर शून्य दशमलव नौ नौ के लिए फलन का मान एक दशमलव नौ नौ शून्य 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 है। X बराबर शून्य दशमलव नौ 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 के लिए फलन का मान एक दशमलव नौ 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 शून्य शून्य है। X बराबर शून्य दशमलव नौ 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 के लिए फलन का मान एक दशमलव नौ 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 शून्य है। X बराबर शून्य दशमलव नौ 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 के लिए फलन का मान एक दशमलव नौ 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 है। अब हम देख सकते हैं कि जैसे जैसे x एक के निकट आता जाता है, x स्क्वायर माइनस एक बटे x माइनस एक दो के निकट पहुंचता जाता है। यहाँ एक रोचक स्थिति उत्पन्न होती है। जब x बराबर एक हमें उत्तर ज्ञात नहीं होता, यह अनिश्चित है, लेकिन हम देखते हैं कि यह दो के निकट पहुंचता जाता है। अतः इसे दो उत्तर देने की बजाय हम कह सकते हैं x स्क्वायर माइनस एक बटे x माइनस एक की सीमा जैसे जैसे एक तक पहुंचती है, यह दो के निकट होता जाता है। और इसे प्रतीकों में हम इस प्रकार लिखते हैं। X स्क्वायर माइनस एक बटे x माइनस एक की सीमा दो है जब x एक की ओर अग्रसर होता है। इस प्रकार हम x बराबर एक पर मान नहीं बता सकते, लेकिन हम कह सकते हैं कि हम जैसे जैसे एक की ओर बढ़ते हैं, सीमा दो की ओर पहुंचती जाती है। सीमाएं। दोनों पक्षों की जांच करें। यह ठीक वैसा ही है जैसे आप किसी रास्ते पर दौड़ रहे हैं और अचानक आपको रास्ता टूटा हुआ मिले। आइए दूसरी तरफ से प्रयास करें। X बराबर एक दशमलव पाँच के लिए फलन का मान दो दशमलव पाँच शून्य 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 है। X बराबर एक दशमलव एक के लिए फलन का मान दो दशमलव एक शून्य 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 है। X बराबर एक दशमलव शून्य एक के लिए फलन का मान दो दशमलव शून्य एक शून्य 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 है। X बराबर एक दशमलव शून्य शून्य एक के लिए फलन का मान दो दशमलव शून्य शून्य एक शून्य शून्य है। X बराबर एक दशमलव शून्य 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 एक के लिए फलन का मान दो दशमलव शून्य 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 एक शून्य है। X बराबर एक दशमलव शून्य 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 एक के लिए फलन का मान दो दशमलव शून्य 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 एक है।
यहाँ भी दो की प्रमुखता है, इसलिए यह ठीक है। विभिन्न पक्षों से जब यह अलग अलग हो, क्या होगा यदि हमारे पास एक ऐसा फलन f of x है जिसमें इस तरह का ब्रेक है? यह एक ऐसा फलन है जहाँ सीमा a पर नहीं होती है। आप नहीं कह सकते हैं कि यह क्या है, क्योंकि यहाँ दो स्पर्धी उत्तर हैं, तीन दशमलव आठ बाईं ओर से और एक दशमलव तीन दाईं ओर से। लेकिन आप एक पक्ष की सीमाओं को परिभाषित करने के लिए विशेष चिन्हों माइनस या प्लस जैसे कि प्रदर्शित है का प्रयोग कर सकते हैं। बाएं पक्ष माइनस की सीमा तीन दशमलव आठ है, दाएं पक्ष प्लस की सीमा एक दशमलव तीन है और साधारण सीमा नहीं होती है। क्या आप जानते हैं, क्या सीमाएं केवल मुश्किल फलन के लिए हैं? उत्तर है नहीं। सीमाओं का प्रयोग उन फलनों के लिए भी किया जा सकता है जिनके मान आप आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। कोई भी यह नहीं कह सकता कि वे केवल मुश्किल सीमाओं के लिए ही हैं। उदाहरण के लिए x बटे दो पाँच है जब x दस की ओर अग्रसर होता है। हम अच्छी तरह से जानते हैं कि दस बटे दो बराबर पाँच, लेकिन फिर भी सीमाओं का प्रयोग किया जा सकता है। उदाहरण, फलन पर विचार करें। F of x बराबर एक्स स्क्वायर प्लस पाँच, x बराबर दो पर इस फलन की सीमा ज्ञात करें। हल, आइए दो के अधिक निकट x के लिए फलन f of x के मान की गणना करें। X बराबर एक दशमलव नौ के लिए f of x का मान आठ दशमलव छह एक है। X बराबर एक दशमलव नौ पाँच के लिए f of x का मान आठ दशमलव आठ शून्य दो है। X बराबर एक दशमलव नौ नौ के लिए f of x का मान आठ दशमलव नौ छह शून्य है। X बराबर एक दशमलव नौ नौ पाँच के लिए f of x का मान आठ दशमलव नौ आठ शून्य शून्य है। X बराबर दो दशमलव शून्य शून्य एक के लिए f of x का मान नौ दशमलव शून्य शून्य चार है। X बराबर दो दशमलव शून्य एक के लिए f of x का मान नौ दशमलव शून्य चार शून्य एक है। X बराबर दो दशमलव एक के लिए f of x का मान नौ दशमलव चार एक है। X बराबर दो पर f of x का मान आठ दशमलव नौ आठ शून्य शून्य से अधिक और नौ दशमलव शून्य शून्य चार से कम होना चाहिए। अतः जब x बाईं ओर से पहुंचता है, f of x का मान नौ हो जाता है, जैसा कि नीचे प्रदर्शित है। F of x का मान नौ है जब x दो माइनस की ओर अग्रसर होता है।
जब x दाईं ओर से पहुंचता है, f of x का मान 9 हो जाता है, जैसा कि नीचे प्रदर्शित है। F of x का मान 9 है जब x 2 प्लस की ओर अग्रसर होता है। यह गणना भी की जा सकती है कि x बराबर 2 पर f of x का मान 9 के बराबर है। F of x का मान 9 है जब x 2 की ओर अग्रसर होता है। उदाहरण, दिया फलन है y बराबर माइनस एक यदि x 0 से कम है, बराबर 0 यदि s 0 के बराबर है, बराबर 1 यदि x 0 से अधिक है। Y of x की गणना करें जब x 0 की ओर अग्रसर होता है। हल, माइनस एक के बाएं पक्ष की सीमा माइनस एक है जब x 0 की ओर अग्रसर हो। प्लस एक की दाएं पक्ष की सीमा एक है जब x 0 की ओर अग्रसर हो। X बराबर 0 पर फलन की कोई सीमा नहीं है। सीमाएं, सीमाओं का बीजगणित। प्रमेय एक, मान लें कि फलन f और g इस प्रकार हैं कि x बराबर a पर दोनों फलनों के मान अस्तित्व में हैं, तो निम्नलिखित परिणामों को इस प्रकार लिखा जा सकता है। दो फलनों के योगफल की सीमा फलनों की सीमाओं का योगफल होती है। F of x plus g of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो बराबर f of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो प्लस g of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो। दो फलनों के अंतर की सीमा फलनों की सीमाओं का अंतर होती है। F of x minus g of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो बराबर f of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो माइनस g of x की सीमा जब x a की ओर अग्रसर हो। दो फलनों के गुणनफल की सीमा फलनों की सीमाओं का गुणनफल होती है। F of x गुणा g of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो बराबर f of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो गुणा g of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो। यदि g of x एक नियत फलन हो, मान लें g of x बराबर p, अतः हम सीमा को इस प्रकार लिख सकते हैं p गुणा f of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो बराबर p गुणा f of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो।
दो फलनों के भागफल भी फलनों की सीमाओं का भागफल होती है। F of x बटे जी ऑफ़ x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो, बराबर f of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो, बटे g of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो। बहुपद और परिमेय फलन की सीमाएँ। मान लें कि f of x एक बहुपद है, इस प्रकार की यह प्राप्त किया जा सकता है कि f of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो, बराबर f of a। कोई फलन एक परिमेय फलन कहलाएगा यदि f of x बराबर g of x बटे h of x, जहाँ g of x और h of x बहुपद हैं, इस प्रकार की h of x zero के बराबर न हो तो f of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो, बराबर g of x बटे h of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो, बराबर g of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो, बटे h of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो, बराबर g of a बटे h of a। यदि h of a बराबर शून्य तो दो स्थितियाँ हो सकती हैं। यदि g of a zero के बराबर नहीं है, सीमा अस्तित्वहीन है। यदि g of a बराबर ज़ीरो तो हम विधि द्वारा सीमा ज्ञात कर सकते हैं। मान लें g of x बराबर x minus ए की घात k गुणा g एक ऑफ़ x, जहाँ k g of x में x minus ए की घातों का अधिकतम है और h of x बराबर x minus ए की घात l गुणा h एक ऑफ़ x, क्योंकि h of a बराबर ज़ीरो, अब k l से अधिक हो तो f of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो बराबर g of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो बटे h of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो बराबर x minus ए की घात k गुणा g एक ऑफ़ x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो बटे x minus ए की घात l गुणा h एक ऑफ़ x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो बराबर x minus ए की घात k की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो माइनस l गुणा जी एक ऑफ़ x बटे h एक ऑफ़ x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो बराबर शून्य गुणा जी एक ऑफ़ x बटे h एक ऑफ़ x बराबर शून्य। यदि k l से कम हो तो सीमा अपरिभाषित है।
परिमेय दो, किसी धन पूर्णांक n के लिए x की घात n और a की घात n के मध्य के अंतर की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो बटे x और a के मध्य का अंतर बराबर n गुणा a की घात n minus एक। उपरोक्त प्रमेय में व्यंजक सीमा के लिए सत्य है, तब भी जब n कोई परिमेय संख्या हो और a पूर्णांक हो। त्रिकोणमितीय फलनों की सीमाएँ। प्रमेय तीन। मान ले f और g एक ही डोमेन परिसर वाले दो वास्तविक मान के फलन हैं, इस प्रकार की f of x g of x से कम या के बराबर है परिभाषा के डोमेन में सभी x के लिए। इसी के लिए यदि दोनों f of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो और g of x की सीमा जब x a की ओर अग्रसर हो अस्तित्व में हो, तो f of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो g of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो से कम या के बराबर है। प्रमेय चार, सैंडविच प्रमेय। मान लें f, g और h एक ही डोमेन वाले दो वास्तविक मान के फलन हैं, इस प्रकार की f of x g of x से कम या के बराबर है, जो h of x से कम या के बराबर है, परिभाषा के डोमेन में सभी x के लिए। इसी के लिए यदि दोनों f of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो बराबर i बराबर h of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो, तो g of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो। प्रमेय पांच। दो महत्वपूर्ण परिणाम हैं। sin x बटे की सीमा एक है जबकि x शून्य की ओर अग्रसर होता है। एक माइनस cos x बटे की सीमा शून्य है जबकि x शून्य की ओर अग्रसर होता है। उदाहरण ज्ञात करें x square minus तीन एक्स प्लस दो बटे x minus दो की सीमा जबकि x दो की ओर अग्रसर होता है। हल दिया है x square minus तीन एक्स प्लस दो बटे x minus दो की सीमा जबकि x दो की ओर अग्रसर होता है। x square minus तीन एक्स प्लस दो बटे x minus दो को पुनः लिखने पर बराबर x minus एक गुणा x minus दो बटे x minus दो बराबर x minus एक। अतः x square minus तीन एक्स प्लस दो बटे x minus दो की सीमा जबकि x दो की ओर अग्रसर होता है बराबर x minus एक की सीमा जबकि x दो की ओर अग्रसर होता है बराबर एक।
उदाहरण, ज्ञात करें साइन तीन एक्स बटे छह एक्स की सीमा जबकि x शून्य की ओर अग्रसर होता है। हल, इस तथ्य का प्रयोग करने पर कि साइन अल्फा बटे अल्फा की सीमा एक है जबकि अल्फा शून्य की ओर अग्रसर होता है, पुनः लिखने पर साइन तीन एक्स बटे छह एक्स को इस प्रकार लिखा जा सकता है, एक बटे दो गुणा साइन तीन एक्स बटे तीन एक्स, तब साइन तीन एक्स बटे तीन एक्स की सीमा एक है जबकि x शून्य की ओर अग्रसर होता है। हम निष्कर्ष निकालते हैं कि साइन तीन एक्स बटे छह एक्स की सीमा एक बटे दो है जबकि x शून्य की ओर अग्रसर होता है। ज्ञात करें एक माइनस कॉस एक्स गुणा एक plus cos x plus cos square x बटे एक माइनस कॉस स्क्वायर एक्स की सीमा जबकि x शून्य की ओर अग्रसर होता है। हल दिया है एक माइनस कॉस एक्स गुणा एक plus cos x plus cos square x बटे एक माइनस कॉस स्क्वायर एक्स की सीमा जबकि x शून्य की ओर अग्रसर होता है बराबर एक माइनस कॉस एक्स गुणा एक plus cos x plus cos square x बटे एक माइनस कॉस एक्स गुणा एक प्लस कॉस एक्स की सीमा जबकि x शून्य की ओर अग्रसर होता है। एक plus cos x plus cos square x बटे एक प्लस कॉस एक्स की सीमा जबकि x शून्य की ओर अग्रसर होता है। क्योंकि x शून्य की ओर बढ़ता है इसलिए x शून्य के बराबर नहीं है, इसलिए cos x एक के बराबर नहीं है और cos x minus एक शून्य के बराबर नहीं है। हमें प्राप्त होता है एक प्लस cos शून्य प्लस cos स्क्वायर शून्य बटे एक प्लस cos शून्य एक प्लस एक प्लस एक बटे एक प्लस एक, और हम प्राप्त करते हैं तीन बटे दो। अवकलज। अवकलज का आशय पूरी तरह से परिवर्तन से है। अवकलज प्रदर्शित करते हैं कि कोई चीज कितनी तेजी से बदल रही है, जिसे किसी बिंदु पर परिवर्तन की दर कहते हैं। आइए एक उदाहरण पर ध्यान दें। फलन x square f of x बराबर एक्स स्क्वायर। यहाँ कुछ मान हैं। X बराबर शून्य के लिए f of x का मान शून्य है। X बराबर शून्य दशमलव पाँच के लिए f of x का मान शून्य दशमलव दो पाँच है। X बराबर एक के लिए f of x का मान एक है। X बराबर एक दशमलव पाँच के लिए f of x का मान दो दशमलव दो पाँच है।
X बराबर दो के लिए f of x का मान चार है। X बराबर दो दशमलव पाँच के लिए f of x का मान छह दशमलव दो पाँच है। नीचे आलेखीय निरूपण दिया गया है। जैसे जैसे x बढ़ता है, f of x बढ़ता है, लेकिन कितनी तेजी से? क्या हम किसी बिंदु पर ढाल या परिवर्तन की दर ज्ञात कर सकते हैं? उत्तर है हाँ। अवकलजों से हम ज्ञात कर सकते हैं। अवकलज से किसी बिंदु पर वक्र की ढाल प्राप्त होती है। परिभाषा एक। मान लें कि f एक वास्तविक मान वाला फलन है और a इसकी परिभाषा के डोमेन में कोई एक बिंदु है। A पर f के अवकलज को इस प्रकार परिभाषित किया जाता है। F of a plus h और f of a बटे h के मध्य अंतर की सीमा, जबकि h शून्य की ओर अग्रसर होता है, दिया है कि सीमा अस्तित्व में है। A पर x के अवकलज को f dash of a से निरूपित करते हैं। F dash of a a पर x के सापेक्ष f of x में परिवर्तन को प्रदर्शित करता है। नीचे आलेखीय निरूपण दिया गया है। परिभाषा दो। फलन f of x plus h और f of x बटे h के मध्य अंतर की सीमा जबकि h शून्य की ओर अग्रसर होता है। जहां भी सीमा अस्तित्व में होती है उसे x पर f के अवकलज के रूप में परिभाषित किया जाता है, जिसे f of x द्वारा निरूपित किया जाता है। अवकलज की यह परिभाषा अवकलज का प्रथम सिद्धांत भी कहलाती है। कभी-कभी f dash of x को निम्न से भी निरूपित करते हैं। D बटे dx of f of x, मान लें y बराबर f of x, तब d बटे dx of y या capital D of f of x, x पर f का अवकलज बराबर a को निरूपित किया जाता है, x बराबर a पर d बटे dx of f of x। उदाहरण, फलन f of x बराबर तीन एक्स स्क्वायर प्लस नौ एक्स माइनस बारह एट x बराबर पाँच का अवकलज ज्ञात करें। हल f dash of पाँच बराबर f of पाँच plus h minus f of पाँच बटे h की सीमा जबकि h शून्य की ओर अग्रसर होता है। तीन गुणा पाँच plus h whole square plus नौ गुणा पाँच प्लस h minus बारह माइनस तीन गुणा पाँच स्क्वायर प्लस नौ गुणा पाँच माइनस बारह बटे h की सीमा जबकि h शून्य की ओर अग्रसर होता है।
तीन गुणा पच्चीस plus h square plus दस एच प्लस पैंतालीस प्लस नौ एच माइनस बारह माइनस पिचहत्तर प्लस पैंतालीस माइनस बारह बटे एच की सीमा जबकि एच शून्य की ओर अग्रसर होता है। बराबर पिचहत्तर प्लस तीन एच स्क्वायर प्लस तीस एच प्लस पैंतालीस प्लस नौ एच माइनस बारह माइनस एक सौ बीस माइनस बारह बटे एच की सीमा जबकि एच शून्य की ओर अग्रसर होता है। बराबर तीन एच स्क्वायर प्लस उनतालीस एच प्लस एक सौ आठ माइनस एक सौ आठ बटे एच की सीमा जबकि एच शून्य की ओर अग्रसर होता है। बराबर तीन एच स्क्वायर प्लस उनतालीस एच बटे एच की सीमा जबकि एच शून्य की ओर अग्रसर होता है। बराबर तीन एच प्लस उनतालीस की सीमा जबकि एच शून्य की ओर अग्रसर होता है। बराबर तीन गुणा ज़ीरो प्लस उनतालीस बराबर उनतालीस। फलन f of x बराबर एक बटे एक्स स्क्वायर का अवकलज ज्ञात करें। हल, हमारे पास है f of x plus h और f of x बटे एच के मध्य अंतर की सीमा जबकि h शून्य की ओर अग्रसर होता है। बराबर एक by x plus h whole square minus एक बाय एक्स स्क्वायर बटे एच की सीमा जबकि h शून्य की ओर अग्रसर होता है। बराबर एक बटे एच गुणा x square minus x plus h whole square बटे एक्स स्क्वायर गुणा x plus h whole square की सीमा जबकि h शून्य की ओर अग्रसर होता है। बराबर एक बटे एच गुणा x square minus x square minus h square minus two x h by x square गुणा x plus h whole square की सीमा जबकि एच शून्य की ओर अग्रसर होता है। बराबर एक बटे एच गुणा एच गुणा माइनस एच माइनस दो एक्स बाय एक्स स्क्वायर गुणा x plus h whole square की सीमा जबकि एच शून्य की ओर अग्रसर होता है। बराबर माइनस एच माइनस दो एक्स बटे एक्स स्क्वायर गुणा x plus h whole square की सीमा जबकि एच शून्य की ओर अग्रसर होता है। बराबर माइनस शून्य माइनस दो एक्स बटे एक्स स्क्वायर गुणा एक्स प्लस शून्य होल स्क्वायर बराबर माइनस दो बटे एक्स घन।
अवकलज। फलनों के अवकलज का बीजगणित। प्रमेय पाँच। मान लें f और g दो फलन हैं, इस प्रकार की उनके अवकलज उभयनिष्ठ डोमेन में परिभाषित हैं। तब उनके योगफल का अवकलज है f of x और g of x के योगफल का d बटे डी एक्स बराबर f of x का d बटे d x plus g of x का d बटे डी एक्स। उनके अंतर का अवकलज f of x और g of x के अंतर का d बटे डी एक्स बराबर f of x का d बटे d x minus g of x का d बटे डी एक्स। उनके गुणनफल का अवकलज है f of x गुणा g of x का d बटे डी एक्स बराबर g of x गुणा f of x का d बटे d x plus f of x गुणा g of x का d बटे डी एक्स। दो फलनों के भागफल का अवकलज है f of x बटे g of x का d बटे डी एक्स बराबर g of x गुणा f of x का d बटे d x minus f of x गुणा g of x का d बटे डी एक्स बटे g of x का वर्ग। प्रमेय। यदि f of x बराबर x की घात n, तब f dash x बराबर n गुणा x की घात n minus एक, जहां n कोई भी वास्तविक संख्या हो सकती है। बहुपदों और त्रिकोणमितीय फलनों का अवकलज। मान लें f of x एक बहुपद जहां a i s सभी वास्तविक संख्याएं हैं और a n शून्य के बराबर नहीं है, तब फलन का अवकलज है f of x का d by D x है। त्रिकोणमितीय फलनों का अवकलज। sin x का अवकलन बराबर cos x, cos x का अवकलन बराबर minus sin x, tan x का अवकलन बराबर sec square x, sec x का अवकलन बराबर sec x tan x, cosec x का अवकलन बराबर minus cosec x cot x, cot x का अवकलन बराबर माइनस cosec square x। उदाहरण, अवकलन कीजिए y बराबर आठ एक्स की घात तेईस प्लस पाँच एक्स की घात बारह माइनस आठ एक्स।
हल। नीचे दी गई प्रमेय लगाने पर यदि f of x बराबर x की घात n, तब f डैश x बराबर n x की घात n माइनस एक, जहां n कोई वास्तविक संख्या है। हमें प्राप्त होता है y डैश बराबर आठ एक्स गुणा तेईस एक्स की घात तेईस माइनस एक प्लस पाँच गुणा बारह एक्स की घात बारह माइनस एक माइनस आठ। Y डैश बराबर एक सौ चौरासी एक्स की घात बाईस प्लस साठ एक्स की घात ग्यारह माइनस आठ। अवकलन कीजिए y बराबर x की घात चार प्लस सात एक्स माइनस एक गुणा पाँच एक्स प्लस दो। हल। अवकलन के गुणन नियम का उपयोग करने पर हमें प्राप्त होता है y डैश बराबर x की घात चार प्लस सात एक्स माइनस एक गुणा पाँच एक्स प्लस दो का अवकलन प्लस x की घात चार प्लस सात एक्स माइनस एक का अवकलन गुणा पाँच एक्स प्लस दो। Y डैश बराबर x की घात चार प्लस सात एक्स माइनस एक गुणा पाँच प्लस चार एक्स की घात तीन प्लस सात गुणा पाँच एक्स प्लस दो। Y डैश बराबर पाँच एक्स की घात चार प्लस पैंतीस एक्स माइनस पाँच प्लस बीस एक्स की घात चार प्लस पैंतीस एक्स प्लस आठ एक्स की घात तीन प्लस चौदह। Y डैश बराबर पच्चीस एक्स की घात चार प्लस आठ एक्स की घात तीन प्लस सत्तर एक्स प्लस नौ। अवकलन कीजिए y बराबर पंद्रह एक्स स्क्वायर प्लस तेरह एक्स प्लस अट्ठारह बटा सोलह एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस आठ। हल दिया है y बराबर पंद्रह एक्स स्क्वायर प्लस तेरह एक्स प्लस अट्ठारह बटे सोलह एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस आठ। अवकलन के भागफल नियम का प्रयोग करने पर हमारे पास है y डैश बराबर पंद्रह एक्स स्क्वायर प्लस तेरह एक्स प्लस अट्ठारह गुणा सोलह एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस आठ का अवकलन माइनस पंद्रह एक्स स्क्वायर माइनस तेरह एक्स प्लस अट्ठारह गुणा सोलह एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस आठ बटे सोलह एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस आठ का अवकलन पूरे का वर्ग।
Y dash बराबर तीस एक्स प्लस तेरह गुणा सोलह एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस आठ माइनस पंद्रह एक्स स्क्वायर प्लस तेरह एक्स प्लस अट्ठारह गुणा बत्तीस एक्स माइनस तीन बटे सोलह एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस आठ पूरे का वर्ग। Y dash बराबर चार सौ अस्सी एक्स की घात तीन माइनस नब्बे एक्स स्क्वायर प्लस दो सौ चालीस एक्स प्लस दो सौ आठ एक्स स्क्वायर माइनस उनतालीस एक्स प्लस एक सौ चार माइनस चार सौ अस्सी एक्स की घात तीन प्लस चार सौ सोलह एक्स स्क्वायर प्लस पाँच सौ छिहत्तर एक्स माइनस पैंतालीस एक्स स्क्वायर माइनस उनतालीस एक्स माइनस चौवन बटे सोलह एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस आठ पूरे का वर्ग। Y dash बराबर चार सौ अस्सी एक्स की घात तीन माइनस नब्बे एक्स स्क्वायर प्लस दो सौ चालीस एक्स प्लस दो सौ आठ एक्स स्क्वायर माइनस उनतालीस एक्स प्लस एक सौ चार माइनस चार सौ अस्सी एक्स की घात तीन माइनस चार सौ सोलह एक्स स्क्वायर माइनस पाँच सौ छिहत्तर एक्स प्लस पैंतालीस एक्स स्क्वायर प्लस उनतालीस एक्स प्लस चौवन बटे सोलह एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस आठ पूरे का वर्ग। Y dash बराबर माइनस दो सौ तिरपन एक्स स्क्वायर माइनस तीन सौ छत्तीस एक्स प्लस एक सौ अट्ठावन बटे सोलह एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस आठ पूरे का वर्ग। Y dash बराबर माइनस दो सौ तिरपन एक्स स्क्वायर माइनस तीन सौ छत्तीस एक्स प्लस एक सौ अट्ठावन बटे सोलह एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस आठ पूरे का वर्ग। क्या आप जानते हैं? आजकल dy by D x के जिस संकेतन का प्रयोग हम करते हैं, उसे गॉटफ्राइड विलियम लीबनिट्स ने दिया था। आधुनिक समय में हम जिस कैलकुलस का प्रयोग करते हैं, उसे सर आइजैक न्यूटन ने विकसित किया। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएँ। सीमा का अर्थ होता है अग्रसर होना। एक बाएँ पक्ष की सीमा होती है और एक दाएँ पक्ष की सीमा होती है। यह संभव है कि वे संपाती हों। दो फलनों के योगफल की सीमा फलनों की सीमाओं का योगफल होती है। F of x plus g of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो, बराबर f of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो, प्लस g of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो।
दो फलनों के अंतर की सीमा फलनों की सीमाओं का अंतर होती है। F of x minus g of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो, बराबर f of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो, माइनस g of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो। दो फलनों के गुणनफल की सीमा फलनों की सीमाओं का गुणनफल होती है। F of x गुणा g of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो, बराबर f of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो, गुणा g of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो। दो फलनों के भागफल की सीमा फलनों की सीमाओं का भागफल होती है। F of x बटे g of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो, बराबर f of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो, बटे g of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो। किसी धन पूर्णांक n के लिए x की घात n और a की घात n के मध्य के अंतर की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो, बटे x और a के मध्य का अंतर बराबर n गुणा a की घात n minus एक। अवकलज का प्रथम सिद्धांत है f of x plus h और f of x बटे h के मध्य अंतर की सीमा जबकि h शून्य की ओर अग्रसर होता है। दो फलनों के योगफल का अवकलज है f of x और g of x के योगफल का d बटे dx बराबर f of x का d बटे dx plus g of x का d बटे dx। दो फलनों के अंतर का अवकलज है f of x और g of x के अंतर का d बटे dx बराबर f of x का d बटे dx minus g of x का d बटे dx। दो फलन के गुणनफल का अवकलज है f of x गुणा g of x plus d बटे dx minus g of x गुणा f of x का d बटे dx plus f of x गुणा g of x का d बटे dx। दो फलन के भागफल का अवकलज है f of x बटे g of x का d बटे dx बराबर g of x गुणा f of x का d बटे dx minus f of x गुणा g of x का d बटे dx बटे g of x का वर्ग। यदि f of x बराबर x की घात n, तब f dash x बराबर n गुणा x की घात n minus एक, जहां n कोई भी वास्तविक संख्या हो सकती है।